नमस्कार दोस्तों आप सब आपके अपने यूट्यूब चैनल नौलेज़ फीडिया में स्वागत है तो आज की वीडियो होने वाल यह नेटवर्क टॉपोलोजी के ओपर जो की एक कंप्यूटर नेटवर्क का टॉपिक है तो चलिए शुरू करते हैं बश्तार देख पारों कागसी सारी टॉपोलोजी जो आज हम डिसकस करने जा रहे हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं ओके सब से पहले हमारे पास आता है पॉइंट टॉपोइंट टॉपोलोजी अभी लग से मेरे पास एक कंप्यूटर है यह एक दूसरा कंप्यूटर है आपके यह दोनों computer एक दूसरे के साथ communication कर पाएं so what I can do is I can directly attach a LAN cable like this and don't know me I'll attach it and I'll be able to communicate from one computer to another computer easily is it so this is concept is called point to point topology point to point topology इसी के साथ अगर मैं second topology की बात करूं तो हमारे पास आजाता है star topology जैसा कि आप इस फोटो के अंदर देख ही पारे होगे this one is the star topology इसमें होके है रहें just see हमारे पास एक central point है that is the central hub जिसके साथ सारे ही computer connected है और for example यह मेरा computer number one है और यह three है और यह second है अगर one से two communication करना है मैंने यह फिर one से three करना है तो मुझे through this hub to this central point ही जाना पड़ेगा और कोई option नहीं है तो इसके अगर हम advantage की बात करें तो number of wires कितनी है जितने number of computer यह devices है that is and अगर मेरे पास five computers है तो total number of wires used भी कितनी होंगी five and one thing more अकर by chance इसकी disadvantage यह है कि अगर by chance यह जो hub है यही खराब हो गया the central point it just got damaged क्या होगा जब अगभी damage हो गया तो कोई भी communication possible नहीं होगा that's its disadvantage तो यह सिर्फ आइडियाज है इसकी application है जो वो further हम वीडियो में discuss करेंगे so don't worry about that it's just an idea इसकी के साथ अगर मैं next type of topology की बात करूं तो आजाता हमारे पास bus topology इसमें देखिए there is a backbone this is a backbone जिसके साथ जितने भी computer हैं tabbed है you can see यहां पे चार computer tabbed है इसका जो एक real life example आप सभी ने देख ही होगा for example आपकी जो नगरपादी का they have some water tank and जो कि आपके society में सभी houses में distribute होता है यह देखो यह सारे houses and for example this is a road and कुछ underground से we have one pipe and यह pipe हरे गर से connected होती है to provide water it's a type of bus topology एक ही pipe से पानी आरा सबको इसका advantage क्या है कहां पर यूज होती है चहां पर number of wires हमें कम चाहिए थोड़ी सी मतलब speed means अगर मैं communication की बात करों तो obviously क्योंकि एक single line use कर रहे है तो that means obviously speed जो है थोड़ी कम रहने वाली है okay so according to you know the usage according to the application we use such topology इसी के बाद मैं बात करता हूं ring topology की तो यह ring topology यहां पर देखो five computer हमारे पास attach है एक ring में अभी for example मैंने communication कराना है between one and five okay so मैं सीधा ऐसी नहीं करा सकता है this is a wrong way हमें क्या करना पड़ेगा वान से दू पर जाना पड़ेगा टू से त्री पर जाना पड़ेगा थ्री से फोर पर जाना पड़ेगा और फोर से अल्टिमेटली हम आएंगे फाइगे इसका अड्वांटेज कहां पर है अगर मैं चाहता हूं कि सारे इंदर डिस्टिबूट तो ऐसे होती होती जाए सब के पास चली जाएगी रही तो मेरे पास एक अड्वांटेज आता है बट एक इस डिसद्वांटेज इसका है और एक्जाम्पल कि मेरा नेट यहां से कुछ फॉल्ट आ गया इस पीसी में फॉल्ट अगया पीसी शट्डाउन हो गया तो यह इस नेट्वर्क यह जो हमारा लूप है यह इंकंप्लीट रह जाएगा और इनो विच इस बिग डिसद्वांटेज और कम्यूनिकेशन पॉस अभी मेश टॉपलोजी है क्या लेट्स टॉक बोट लेट्से मेरे पास चार कंप्यूटर है एक नो थी चार अभी आशट कम्यूकेट बिटूं इच अफ दैंट के फॉल्टेंट मैं इससे इसकी जोड़ सकता हम इससकी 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 इससे इसकी राइट यह जुस नेम य 1 2 3 4 और क्या possibility है 3 और 1 की भी वायर हो सकती है obviously 4 और 2 की भी हो सकती है obviously so यह maximum possible wires maximum possible connection है जो की एक चार computers के बीच में हो सकते है could you see that एक computer के साथ बाग की तीनो computer की अलग-अलग independent wires right so that's an advantage in mesh topology advantage कि आपका data reliable होगा like say computer number 4 ने computer number 1 पर कुछ private information share कर ली है तो उसके अपनी अलग सी लाइन है जो की shared नहीं है किसी के सार्थ तो obviously वह राम से अपना data ऐसे share कर सकते है हाना but on the other hand there is a disadvantage also देखो एक इना सिर्फ चार computer के लिए हमें total number of wires कितनी चाहिए one two three and then four and then five one two three four just count it one two and four the total number of wires are how much six right so just six wires are used अगर हमारे पास सिर्फ और सिर्फ four devices है इसे का हम फॉर्मूला डिवाइब करते हैं तेखो हमने कितने let's say हमारे पास n connection है so कितना combination बढ़ेगा nc2 का right so nc2 कितना होता है n into n-1 upon 2 सिधा भी कर सकते हैं अगर मैं इसको n वानो इसको n-1 वानो and just see there is one line between them one wire between them connecting to computer that is why n into n-1 divided by 2 okay so now just see in this case अब मैं आप फॉर्मूला भी लगा के दिखा देता हूं 6 भी कैसे आया वैसे तो इसमें सीधे ही आप काउंटर सकते हो but we can implement you know it using the formula also so total number of computer कितने 4 4 into 4-1 which is 3 divided by 2 that is 4 into 3 divided by 2 2 to the 4 and 3 2s are how much 6 so 6 is gonna be the answer so यह कुछ नुमेरिकल इसके रिलेटे आ सकते हैं so you can have you are get में बेसिकली नहीं आता UGC net वाले कुछ नहीं कुछ पूच ही लेते हैं so you can prepare accordingly इसके बाद हमारी जो यहां पर मेरे पास कुछ ऐसे हैं so just see यहां पर it's a mixture of this is the bus topology and this is ring topology and it's a mixture of two types of topology that's called hybrid topology you know hybrid topology मतलब कि दो यां दो से ज्यादा types की topology अगल combine की गई हो तो उसे हम बोल देते हैं hybrid topology आशागा तो आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है इसे लाइक कीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू